डॉक्टर केके अगरवाल अभी है जब वैक्सिनेशन ड्राइव अब और रफ्तार पकड़ने वाली है एक मई से लोग ये जानना चाहते हैं कि वैक्सिनेट एक डोज हो गई दूसरी डोज फिर अपडेट होगी उधर जीनोम सीक्वेंसिंग को इधर स्टडी करके अपडेट किया जाएगा वैक्सिनेशन क्या फिर से होगा इस तरीके से बूस्टर डोज लोगों को लगवाते रहनी होगी क्या होगा सिनेरियों क्या होने वाला आने वाले दिनों सबसे पहले तो मैं एक टीश को फ्लैरिफाय कर दूँ क्योंकि दो हफ्ते के बाद में ओपन होने वाला है मार्केट तो वो लोग जो कॉंप्लिकेटेट केसे हैं जैसे अभी रखसा भी बताया थ्रंबोस हैटोपीन अगर आप वैक्सिन के लिए जा रहे हो और अगर आपको थेओरिटिकली कॉंप्लिकेशन होने की संभावना है तो पहले ट्राइ कर लो कि बैट मिलेगा कि नहीं मिलेगा आज की देट में 600 नंबर की बैट की वेटिंग लिस्त है और अगर आपको कोई वैक्सिन लगवाने की नहीं मिलेगा अधरवाइस पंदरा दिन वेट कर लीजिए लगता है ये बेफ और पंदरा दिन में शान फोली चालू हो जाएगी डॉक्टर केके अगरवाल मौझूदा सिनेरियो में दो तीन बड़ी इंपोर्टेंट बातें जो आप चाहते हैं कि पब्लिक अट लार्ज तक पहुँचें क्योंकि हम बस कंक्लूड करने वाले हैं इस शो को मिले को पूछ रहे हैं? जी जी किसको पूछ रहे हैं सवाल? जी डॉक्टर अगरवाल आप सही है अच्छा तो आज की डेट में जिस प्रकार से ये बिमारी फैल रही है आज हर कंडिशन को एंटिसिपेट कि 40% positivity rate है 30% true positivity rate है और 10% RT-PCR negative आएगा उसके हिसाब से किसी भी हस्पिताल के setup में आप जाएंगे तो 40% लोगों को positive निकलेगा अगर ऐसी situation है आप अपने आपको बचा के रखो positivity rate इतना जादा है कि अगर आपको कोई भी बिमारी है don't wait for the report, look for the modus operandi and circumstantial evidence अगर आपको लगता है modus operandi respiratory disease है circumstantial evidence है घर में एक positive है आप immediately अपना treatment चालू करें परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे TV9 भारत वर्षपर